रात को सोते समय, जिस कमरे में सोते हैं, ध्यान रखो आपका सिराना पस्चिम को होगा तो आपको चिनता पीछा नहीं छोड़ेगी, आपका सिराना अगर उत्तर में होगा, तो आपको बीमारी और कमजोरी पीछा नहीं छोड़ेगी, आपका सिराना पस्चिम में न हो, उत्त कर दोने के पहले हाथ पैर दोले कोने चाहिए गंदे पैर गंदे हाथ जुठा मूँ लेके कभी नहीं सोते। रात को हो सके तो तो सर्सों का तेल जरम मुँ को रगर मार के फिर सोना चाहिए। तो दांत मजबूत रहते। अब ते पंदरे दिन निमक और सर्सों रगर के रात को दांतों को सो जाओ तो दांत मजबूत रहते हैं। दंटिसों को क्यों तकलिफ देना। पेष्ट करते तो दांतों की बिमार्या जल्दी पकड़ते हैं। नन जन करने से दात मजबुत भी रहते हैं और कसरत भी हो जाती मसुड़ों की, फैर रात को सोने के पाहले, हाथ पेर दूले होने चाहिए और गीले हाथ पर लेके नहीं सोना चाहिए। रात्री को स्नान करना स्वास्ति के लिए अच्छा नहीं है, पिर भी मासिक धरम हो गया या किसी कारण हुआ तो जल्दी से स्नान करके सुखे कपड़े से पोच लेना चे अपने संगों को अची तरह गिला सीर गिला सरीर अथवा सिलिंग फैन के नीचे सोएंगे तो बुढ़ापे में गठिया और वायू और सरीर में दरद पकड़ लेगा अगर एर कंडिशन आपके पस्चिम की खड़की पे तो अब भी निकाल के पेग दो पस्चिम की एसी आपको भी मार करेगी